अस्सलाम वालेकुम कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आप लोगों के रोज़े रमज़ान कैसे जा रहे हैं? अच्छे जा रहे होंगे। आज तो हम बनाएँगे chicken tikka egg roll. तो उसके लिए पहले हम टिक्का कर लेंगे। आपके पास टिक्का मसाला है, तंदूर मसाला है, कोई भी मसाला है, डाल दीजिए। Curd ले लीजिए, अदरक लहसुन का पेस्ट ले लीजिए, नमक ले लीजिए, red chilli powder ले लीजिए, अपने अकॉर्डिंग ले लीजिए और आप अपने चिकन को टिक्का या तंदूर कर लीजिए। वो टिक्का या तंदूर करने के लिए आपको क्या करना है कि मसाले में जो बोनलेस चिकन है, मैंने बोनलेस चिकन लिए, मेरे पास ब्रेस्ट पीस है, उसके कट्स थोड़े थोड़े मतलब क्यूब्स रख कर आपको उसको स्लो आंच पर आप ढक कर रख दीजिए। स्लो पर रख देने के बाद उसमें काफ़ी सारा वाटर निकलेगा, उसके बाद वाटर के फ्लेम को हाई करिए और पानी को जला लीजिए। और कटिंग में जो जाएँगी चीज़ें वो है onion, cabbage और capsicum, ये तीन ही चीज़ें जाएँगी, उसे आप इस तरीके से काट लीजिएगा। और फिर ये देखिए पानी जल जाने के बाद आपका टिक्का या तंदूर जो भी है वो रेडी हो चुका है। और फिर हम जो रोल्स है, जो रोल रहेंगे उसके मैदे की तैयारी कर लेंगे। मैदा ले लेंगे, उसमें एक कप पानी डाल दिया है और उसे मैं गूंद दूँगी, पानी लगा लगा कर भी गूंद दूँगी। और मैदे की कंसिस्टेंसी बिल्कुल इसी तरीके से रहना चाहिए, ज़्यादा गीला मैदा मत रखिएगा, नहीं तो आपका सारा मटेरियल फट कर निकल जाएगा आपकी रोटी में से। और बहुत ज़्यादा टाइट भी मत रखिएगा, नॉर्मल रखिएगा, लेकिन प्लीज़ बहुत ज़्यादा सॉफ्ट मत रखिएगा अपने मैदे को। मैदे को हम लोग खाने नमक और पानी डाल के हमने गूंद लिया है और इस तरीके से हम पेड़े बना लेंगे। आपको चाहिए तो आप थोड़ा सा घी भी इस्तेमाल कर सकते हो गूंदने के वक्त। तीन अंडे ले लिए हैं, egg roll है तो अंडे तो लगेंगे ही, उसमें नमक और ब्लैक पेपर डाल दिया है, उसे अच्छी तरीके से फेंट लीजिए। आपको जितने अंडे चाहिए आप ले सकते हैं। अंडों को हम लोग बिल्कुल रोटी की ही फॉर्म में फ्राई कर करके हम लोग अपने निकालते जाएँगे इस तरीके से। उसे पलटी कर दूँगी अब मैं और वो अंडा रेडी हो चुका होगा। और अगर से आपका पलटी करने में भी अंडा टूट जाता तो भी कोई बात नहीं, आप अंडा स्प्रिंकल भी कर सकते हैं। मैं Mozzarella cheese लूँगी, मैं दो तरीके की चीज़ लूँगी। एक तो मैं लूँगी ये मेरे पास चिकन सॉरी <laughs> मोज़रेला अलमराई की प्रोसेस चीज़ है, ये प्रोसेस चीज़ है और ये है मेरे पास Mozzarella cheese. ओके, तो मैं ये दोनों चीज़ ले लूँगी। मैं चीज़ के ऊपर भी एक वीडियो ज़रूर बनाऊँगी, आप देखिएगा मैं कौन कौन सी चीज़ें इस्तेमाल करती हूँ। वैसे ये मोज़रेला मैं सिर्फ पिज़्ज़ा में डालती हूँ और वो जो प्रोसेस चीज़ है वो मैं समोसे वगैरह ऐसे बनाने में डालती हूँ। मैं दोनों को मिक्स करूँगी, आपके पास जो भी होगी आप ले लीजिएगा। ये हमारा पूरा टोटल मटेरियल रेडी है, उसे हम एक साथ मिक्स कर लेंगे। अब जो हमने मैदे को बना कर रखा था उसकी हम छोटी छोटी सी रोटियां बना लेंगे। छोटी मतलब जितना साइज़ का आपको रोल चाहिए। मैंने तो नॉर्मल जो एक रोटी खाते हैं घर में उस तरीके की रोटी बनाई है, उतनी बड़ी आप रोटी बना लीजिएगा। यही मेरी रेसिपी एक पहले भी डली हुई, लेकिन मैंने सोचा चलो रमज़ान का टाइम में फिर से बनाकर बता देते हैं। तो क्योंकि वो मेरी फ़र्स्ट, शायद से मेरी फ़र्स्ट रेसिपी थी, वो पता नहीं कितनों ने देखी होगी नहीं देखी होगी। और फिर हम लोग एग रखेंगे, एग के ऊपर ये जो मेरी Green chutney है जो मैंने रमज़ान प्रिपरेशन पार्ट वन में बताई है, वही Green chutney है ये।
फिर हम हमारा मटेरियल रखेंगे, जो मटेरियल है हमारा चिकन टिक्का का, वो हम लोग रखेंगे, जो सब हमारे पास capsicum, onion और cabbage मिक्स करा हुआ जो मटेरियल है वो हम लोग एग के ऊपर रखेंगे। उसके ऊपर mozzarella cheese डालेंगे, प्रोसेस चीज़ डालेंगे और जो भी चीज़ है आपके पास, जो भी चीज़ है आप डाल दीजिए, ऐसी कोई बात नहीं कि ऐसी ही चीज़ डलनी चाहिए। Mozzarella जो है वो एक अच्छा सा ऐसे च्युइंगम जैसा लुक देती है जब हम कोई भी चीज़ ऐसे तोड़ते हैं और खाने जाते हैं, तो इसके लिए मैंने ले लिया है। बाद में आप देख सकते हो उसे क्लोज़ करने का तरीका बिल्कुल मिलता जुलता है स्प्रिंग onion स्प्रिंग onion बोलो, स्प्रिंग रोल की तरह। वैसे ही हम लोग इसे क्लोज़ कर देंगे। हर जगह पे आटे की लोई बना कर रखी है वो मैंने वहाँ पर साइड में, ऐसे हम क्लोज़ कर लेंगे। और आप इसे बनाकर फ्रीज़ भी कर सकते हो, एटलीस्ट फिफ्टीन डेज़ तो आप फ्रीज़र में, ओके, फ्रीज इसको कर सकते हो। लेकिन आप ना इसे ज़्यादा चिपका चिपका के मत रखिएगा, ज़्यादा डब्बों में नहीं भर दीजिएगा। ये मैदा है, एक दूसरे से रोल्स चिपक जाएंगे, निकालने के टाइम पे बहुत मुसीबत हो जाती है। ये मैंने ऐसे तरीके से भी डब्बे में भी भर के रख दिया था और ऐसे मैंने मेरे प्लेट्स में ऊपर से प्लास्टिक का रैपर लगा कर भी मैंने उसे फ्रीजर फ्रीज़र में रखा था, वो वाला जो मैंने मटेरियल रखा था। और फिर आप उसे शैलो फ्राई कर लीजिए या डीप फ्राई भी आप कर सकते हैं। मैं शैलो फ्राई ही रिकमेंड करूँगी, अच्छा रहता है। बस आपका chicken tikka egg roll ready है, तो आप इसे इंजॉय करिए, रमज़ान में बनाइए, खाइए, इंजॉय करिए। One of the favourite roll है chicken tikka egg roll. ये एक्चुअली मेरे बचपन की याद है। इसके त, इसके साथ भी रमज़ानों के टाइम पे स्पेशली बांद्रा, बॉम्बे में बांद्रा है, वहाँ पर स्टेशन के बाहर एक होटल है, यादगार होटल, वहाँ पर हम लोग ये chicken tikka egg roll ज़रूर लेते थे और वो बहुत ही लजीज और बहुत ही टेस्टी रहता था। ये भी बिल्कुल वैसे ही है, होटल वाले जैसा ही है और बहुत टेस्टी। आप इसे बनाइए, खाइए और इन्जॉय करिए। और मेरे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया।